डॉल्पाइट तेडी बेर में स्नाइपर कर स्कूल मज्जिदों में टेरर नेटवर्प हमस्गी खौपना सजश IDF के खिलाफ बोड़ा प्लान गाजा में हमास का रियाप्शन देख इस्रैली सेना के होश उड़े हुए है इस्रैली सेना की बंबारी के बीच हमास ने गाजा में जो व्यू रचना की है बैना में नेतन याहू के पास उसका कोई तोड नहीं देख रहा इस्रैली सेना जिस ओर मूव कर रही है हमास ने उस रास्ते में बंब फिट कर दिया है ये सही है कि 19,000 फिलिस्तीनियों की मौत होई लेकिन इस्रैली सेना की जीरो डेथ वार की स्ट्रैटिजी के भी बढ़चे उड़ गए है हमास के इस जबरदस्ट प्रतिक्रिया के वज़े से ही 27 सट्टूबर से यानि जब से इस्रैल ने घाजा में जमीनी हमले शुरू किये है 121 इस्रैली सेनिकों की मौत हो गई है ये आकड़ा हमास ने नहीं बलकि इस्रैली सेना नहीं जारी किया है 40 से 45 किलो मेटर लंबी और 6 से 10 किलो मेटर चोड़े घाजा पट्टी में हमास ने ऐसी कौन सी तैयारी कर रखी है कि इस्रैली सेना घाजा पर अब तक कब्जा पाने में असमर्थ रही है हमास ने ऐसे कौन सी हथियार जुटा रखे हैं जिसका जवाब इस्रैली सेना के पास नहीं है हमास के लड़ाकों ने पूरे घाजा में फैली सुरंगों की रचना कैसे कर रखी है कि इस्रैली सेना उनमें घुसने से पहले ही मात खा रही है इन सारे सवालों का जवाब डीटेल में दिखाएंगे अभी हमास ने इस्रैली सेना के खिलाफ जो चक्रवियो रचा है उसे देखिए हमास नए नए तरीकों से आईडियाफ के जवानों पर हमले कर रहा है हमास के आतंक्यों ने गोडियों के अंदर बम भर कर उसमें रोने की आवाज निकालने वाले स्पीकर लगा दिये हैं उनकी कोशिश थी कि इस्रैली बंदुकों की दलाश कर रहे आईडियाफ के जवान उसे बच्चों के रोने की आवाज समझेंगे जैसे ही उनके पास आएंगे बंब के धमाके में मारे जाएंगे लेकिन हमास डाल डाल खेल रहा है तो इस्रैल पाद पाद इस्रैल इंटेलिजन्स यूनिट ने इस साजिश का पता लगा के अपने जवानों को अलर्ट कर दिया जिसके बाद दिस्पूजल स्क्वाइड में उन्हें निश्क्रे कर दिया इस्रैली सेना ने दाबा किया है कि हमास गुडियों और बच्चों के बैक बैक्स को जान बूच कर एक सुरंग शॉट के पास रखा था जो एक बड़े टरनल नेट्वर्क से जोड़ा हुआ था इस्रैली सेना ने उस सिलाकी की तलाशी लिए और खात लगा कर किये गए हमले के साथ साथ ख्षत्र में हमास की खुफिया जानकारी और टैंक रोधी ठिकानों का भी परदाफाश किया IDF ने दाबा किया था कि हमास के आतंकियों ने टेडी बियर के अंदर स्नाइपर राइफल और बम छिपाए हुए थे इन टेडी बियर को लेकर आतंकी आम लोगों के बीच रहे थे इसके अलावा घाजा के कई स्कूलों और मस्जिदों के नीचे टरनल नेटवर्क भी मिला है इसके जरी आतंकपादी सुरक्षित आबाजा ही करते इतना ही नहीं हमास ने इस्रेली सेना के नजर से बचाने के लिए स्कूल में हथियारों का गोदाम बना रखा दे हमास के पास बिना शक इस्रेल वाला वेपन पावर नहीं है लेकिन हमास के पास हथियारों में घरेलू रॉके अफग्रेड़ेट एके-47 और सोवियत संग के दौर के मशीन गन के अलावा कई सस्ते नए और चोरी किये हुए हथियार है कई ऐसे एडवांस हथियार भी मिले हैं जिनकी सप्लाई इरान ने की तो कुछ ऐसे हैं जिनका निर्मान उत्तर कोरिया में किया गया ये जानना भी बेहत दिल्चस्प है कि हमास की पसंदीदार राइफल कौन सी है सोवियत दौर में निर्मेट 7.62 mm कैलिबर वाली AK-47 असॉल्ट राइफल हमास का सबसे पसंदीदा हथियार है आतंकी इसकी मदद से कई राउंड तक गोलियों की बौचार करते हैं इसके अलाबा SVT, Dragono, Groose Semi Automatic 7.62 mm कैलिबर स्नाइपर राइफल का इस्तेमाल हमास 20 किलोमेटर दूर से हमला करने के लिए कर रहा है हमास के ट्रक भारी मशीन गन M2 Browning HMG से लैसे हैं ये पैदल से ना हलके बखतरवंद वाहनों और कम उड़ान वाले विमानों को आसानी से निशाना बना सकते हैं ये समझना बहुत जरूरी है हमास जैसे संगटनों के पास जो भी हत्यार हैं वो या तो इरान से आए हैं या हमास ने स्मगलिंग से उसे मंगाया है या सोवियत दौर के हैं इन हत्यारों से हमास इस्रेल को नुकसान तो पहुँचा रहा है 9 किलोवाला RPG-7 रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रेनेट लॉंचर हमास का फेवरिट है ये काफी सस्ता और उप्योग में आसान है सोवियत संग का बना ये हत्यार कंधे पर रहता है और एक क्यूब से रॉकेट दागता है ये रॉकेट आसानी से 200 से 700 मीटर की दोरी पर मौजूद टैंकों को आसानी से तबाह कर सकता है हमास को इस्रेली सेना की ताकत का अंदाज़ा है इसलिए हमास ने 2014 से ही इस्रेली हमले का प्रतिकार करने के तयारी शुरू करती थी जिन सुरंगों को नश्ट करने की बात हो रही है या नश्ट की जा रही है ये सुरंगे दुनिया के लिए जूपा हैं सोचे जरा 40 से 45 किलोमेटर लंबी और 6 से 10 किलोमेटर चोड़े घाजा पट्टी में जमीन के नीचे हमास में 500 किलोमेटर लंबी सुरंग खोद रखी है इन सुरंगों में हमास की जान बसती है, इनके हत्यार, इनके लड़ाके, इनके नेता, सारे सुरंगों में शरण पाते हैं, जहां तक सुरंगों के सफाय की बात है, तो इस्रेल ने बहुत सी सुरंगों को मठिया मेट कर दिया है, लेकिन अभी ऐसी कई सुरंगे हैं, जहां अ इराग जिससे सबसे ज़ादा हत्यार मिलने की हमास को उम्मीद थी उसने साथ छोड़ दिया है लिहाजा हमास फंस गया है बाकि किसी भी अरब देश से उसे कोई मदद नहीं मिल रही जबकि इसरेल को अमेरिका से सीधे हत्यारों की सपलाई हो रही है नतीजा जमीन पर देख रहा है में तब्दील का दिया है दाजा हमले में करीब 40 से जादा लोगों की मौत हो गई है सेंट्रल गाजा के एक शरणार्थी शिवे पर हुए हवाई हमलों में करीब 33 लोगों की जान चली गई है इनमें 14 महिनाएं और 4 बच्चे शामिल थे रफाश शहर में हवाई हमलों में करीब 8 लोगों की मौत हो गई है हर बीते दिन के साथ इसरेल गाजा पर अपना नियंत्रल बना रहा है खान योनस में इस वक्त इसरेली सेना भीशन बंबारी कर रही है खान योनस इने गाजा के कई बड़े शहरों पर इसरेली सेना ने हमले तेज कर दिये हैं इसरेल के ब्रधान मंत्री बेनमिन नेतनियाहू को बहुत गोर से सुनी क्योंकि जिन्हें युद्विराम के उमीद देख रही है उन्हें बहुत निराश होना पड़ेगा बंदकों की मौट की हमास वाली धंकी का इस्रेयल किम्रधान मंत्री बेनमिन नेतनियाहू के ओपर कोई असर नहीं देख रहा है अज़र नहीं कोई असर नहीं देख रहा है इस्रेयल फिलिस्तीन की जंग देखते देखते कई पीडियां गुजर गए लेकिन 2023 में जिस तरीके से युद छड़ा है उसने तबाही की नई कहानी लिख दी है इस्रेयल इस इरादे के साथ मैदान में उत्रा है कि हमास के अंतिम आतंकी के जंदा रहने तक गोली चलाते रहना है जबकि हमास इसकी कोशिश कर रहा है कि बीते सालों के दरब बंधकों के नाम पर वो युद विराम करवाएगा संयुक्त राश्र में आवाज उठाएगा और विश्व विरादरी से इस्रेयल पर दबाव बनवाएगा कि वो हमास पर हमला नहीं करे हमास की ये कोशिश आंशे क्रूप से रंग भी ला रही है अमेरिका ने इसरेयल को दो टूक कहा है कि हमास के आतंकियों को मौत की नीम सुलाने के दोरान ये खयाल रखा जाये कि किसी आम फिलिस्तीनी की इसमें मौत ना हो लेकिन युद में इसरेल इस कदर उलजा हुआ है कि अपनो तक को पैचानने में इसरेली सेना से बहूल हो रही है इन तीन युवकों को हमास ने 7 अक्टूबर को बंधग बना लिया था इस्रेली सेना ने गाजा पर हमला किया तो पहचान की संकट के कारण इन तीनों को गोली मार दी हाना कि इस्रेली सेना ने अपनी गलती को बूल कर ली है लेकिन युद में ऐसी गलती की संभावना लगातारपनी रहती है सवाल फिर युद कहां जाकर रोकेगा और 22 लाग फिलिस्तीनियों के भविश्यका क्या होगा इस सवाल का जवाब नेतनियाहू के पास नहीं है क्योंकि इसकी तैयारी में अमेरिका जुट गया है जो बाइडन का कहना है कि वो एक नई फिलिस्तीनी प्राधिकरण वेखना चाहते हैं जैसे मैमूद अबबास 2005 से चला रहे है पाइडन चाहते हैं कि संगर्ष समाप्त होने के बार नई फिलिस्तीनी प्राधिकरण घाजा में कारेभार समाले घाजा में आखरी बार चुनाओ 2006 में होए थे इस चुनाओ में हमास को जीत मिली थी लेकिन हमास ने सरकार बनाते ही महमूद अबबास की फत्य पारटी के निताओं के खिलाफ हिंसा शुरू कर दी थी इस हिंसा में फिलिस्तीनी प्राधिकरण और फत्य के हजारों कारेगर्था मारे गए इस हिंसा के बाद मैमूद अबबास ने हमास के प्रमुक इस्माइल हानिया को पद से हटा दिया था लेकिन हानिया ने इससे इंकार करते हुए फिलिस्तिनी प्राधिकरण से अपना रिष्टा तोड़ लिया था घासा का क्या होगा? ये तभी तै होगा जब युद्ध समाप्थ होगा या युद्ध विराम होगा और ये दोनों सूर्थें फिलहाल तो कम से कम नहीं देख रहे हैं हाँ एक बार जो अब तक युद्ध के दोरान देखी गए वो ये की अरब वॉर्ड का कोई भी देशो हमास के साथ जमीन पर युद्ध लड़ने के लिए तैयार नहीं है ना ही खुल कर मदद देने के लिए राजी है यमन के हूथी वे द्रोहियों के हमले या लेबनान के हेजबुल्ला लड़ाकों के अटैय इसरेल को रोख पाने में समर्थ नहीं है और इसरेल तब ही युद्ध विराम करेगा जब हमास के अंतिम आतंकी को मार कर वो घाजा पर कबजा कर ले